हेलो दोस्तों, कैसे हैं आप लोग। हमारी आज की कहानी का नाम है न्योता। मम्मी जी, आप तो चार दिन पहले ही आ जाइएगा, आप ही तो बताएंगी कैसे सारे काम निपटाने हैं। मैं तो वैसे भी सालों से शहर में अकेली रह रही हूँ, ज़्यादा रीति रिवाज जानती नहीं हूँ। हाँ हाँ सुहानी, हम सब समय से आ जाएंगे। सुहानी आज अपनी ससुराल अपने पति सुमित के साथ आई थी। ऐसे तो वह सुमित अपने दो बच्चों के साथ में दूसरे शहर में रहती है। शादी के थोड़े साल बाद ही सुमित की एक बढ़िया नौकरी लग गई थी। इसी की वजह से उसे ससुराल से दूर अलग अपनी ज़िंदगी बसानी पड़ी। जब भी वह ससुराल आती, ससुराल की जिम्मेदारी पूरी तन्मयता और मन से निभाती थी। आज ससुराल वह अपने ससुराल वालों को अपने नए घर का न्योता देने आई थी। सुमित, एक बात तो बता, अपने बूढ़े माँ बाप के लिए अलग से कमरा बनवाया है कि नहीं? माँ कैसी बातें कर रही हो, आपके लिए कमरा तो क्या पूरी एक मंजिल बनवाई है। आप जिस कमरे में रहना चाहें उसी में रह सकती हो। और क्या, आखिर वह घर भी मेरे बेटे का ही है, हिस्सा तो मेरा भी बनता है। क्यों सुहानी, मैं सही कह रही हूँ ना? मम्मी जी, चाहे यहाँ हो चाहे वहाँ हो, घर सब आपके ही हैं। तभी वहाँ ससुर जी आ गए। घर का नाम क्या रखा है सुमित? बाबूजी, आपको जानकर बहुत खुशी होगी, आपके नाम से ही घर का नामकरण किया है। आपके शुभ नाम शांति प्रसाद से प्रेरित होकर ही घर का नाम शांति कुंज रखा है। हाँ भाई, आखिर बाप हूँ तेरा, घर के नाम में तो बाप की हिस्सेदारी बनती ही है। हाँ बाबूजी, आप एकदम सही कह रही हैं। भाभी केवल माँ बाप का ध्यान रखा और मेरा नहीं। क्यों दीदी, ऐसे क्यों कह रही हैं? बोलिए ना, आपको क्या चाहिए? मैं तो सोने का हार लूँगी। आखिर मेरा भाई नए घर में जा रहा है। आपको तो पता ही है, जब आपकी शादी नहीं हुई थी तब उसके सारे काम मैं ही किया करती थी। आज उसका भुगतान का समय आ गया है। आखिर मेरा भी तो कोई हिस्सा बनता है इस खुशी में, कहकर सुहानी की ननद सिया हंस पड़ी। सिया दीदी, माँ के बाद का दर्जा आपको ही दिया है मैंने, हिस्सेदारी तो आपकी बनती ही है, कहकर सुमित सिया की गोद में अपना सर रखकर लेट गया। इतने में ही सिया की पंद्रह साल की बेटी जूही दौड़ती, मामा मामा, नए घर पर मेरी क्या हिस्सेदारी होगी? बोल जूही, क्या चाहिए तुझे? जैसा मम्मी के पास रेशम जरी का लहंगा है ना, बिल्कुल वैसा लहंगा चाहिए मुझे, वह भी सच्चे काम का। बड़े लोगों को हिस्सेदारी मांगते सुनते देख तो सुहानी को अजीब नहीं लगा, लेकिन पंद्रह साल की जूही के मुंह से ऐसी बातें सुनकर सुहानी चौंक गई। उल्टा सास ससुर और ननद जूही की इस बात पर इतराने लगे, ओ मेरी बेटी कितनी बड़ी हो गई है, कहकर सिया जूही की बलाइयाँ लेने लगी। आखिर तेरे मामा मामी हैं, तू कहेगी जो देंगे तुझे। सुहानी अपने ससुराल वालों की आदत से वाकिफ थी। शादी के समय भी सास ससुर ननद सबने एक एक करके अपनी सारी मांगे उसके पिता के सामने रखी थी। ऐसे में सुहानी को उनके इस व्यवहार पर बिल्कुल आश्चर्य नहीं होता था। फिर सुमित का अपने परिवार वालों के लिए इतना प्यार। सुहानी वैसे भी इन मामलों में सुमित के आगे ज़्यादा बोल नहीं पाती थी, पर सुमित की एक बात अच्छी थी, जितना मान सम्मान वह अपने माँ बाप और बहन का करता था, उतना ही पत्नी का भी करता था। अकेले रहने की वजह से सुमित सुहानी को घर के कामों में हमेशा बराबर का हाथ बटाता था। कहीं ना कहीं सुमित के घर वालों को इस बात से बड़ी दिक्कत होती थी।
लड़का होकर घर के काम में भागीदारी उन्हें बिल्कुल पसंद नहीं थी। तय समय पर सुमित के सभी घर वाले नए घर में रहने के लिए आ गए। सुहानी ने सभी काम बहुत अच्छे से प्रबंधित कर रखा था। चौबीस घंटे का एक नौकर रख रखा था, जिससे काम का बोझ उस पर अकेले पर ना पड़े। जैसा जैसा सास ससुर, ननद नंदोई और उनकी बेटी ने चाहा, वैसा वैसा सुहानी और सुमित ने उन लोगों के लिए किया। सुहानी ने अपना सारा हिसाब लगाते हुए सुमित को टोका भी, सुमित, हम हमारे बजट से बहुत ऊपर जा रहे हैं। तुम्हें लगता है क्या यह सही है? तुम चिंता मत करो सुहानी, माँ बाप की खुशी सबसे बढ़कर है। मैं आगे ओवर टाइम करके सब मैनेज कर लूँगा। अभी मम्मी पापा जैसा चाहते हैं वैसा कर लेते हैं। सुहानी पूरे कार्यक्रम में कहीं कोई नाटक खड़ा नहीं करना चाहती थी, इसलिए जो उसकी सास कहती रही वह वैसा ही करती रही। चाहे सास की बहन का नेग हो, चाहे उनके भाई भौजाई का, चाहे ननद के सास ससुर का नेग हो या ननद की ननद का, खास हो या दूर हो। हर नेग में जैसा हिस्सा सास ने चाहा, सुहानी ने खुशी खुशी सबको पूरा किया। लेकिन इतना होते हुए भी सुहानी की सास को कुछ खटकता था, वो था सुमित का सुहानी के हर काम में हाथ बटाना। आखिर सुहानी अकेली क्या क्या संभालती। ऐसे में सुमित ने घर को प्रबंधित करने का कार्य अपने हाथ में ले रखा था। तीन दिन तो सब कुछ बहुत अच्छा चला। चौथे दिन अचानक सुहानी के घर चौबीस घंटे काम करने वाली राधा का बेटा बीमार हो गया। दीदी, दुख तो बहुत हो रहा है। लेकिन अगले चार दिन मैं आपकी मदद नहीं करा सकती। मेरे बेटे को बुखार है, अस्पताल में भर्ती कराना होगा। तू चिंता मत कर, तूने तीन दिन मेरी बहुत मदद करी है, आगे के दिन भी किसी तरीके से निकल ही जाएंगे। तू जा, तेरे बेटे को संभाल। और राधा चली गई। इधर अब रसोई के सारे कार्यों की जिम्मेदारी सुहानी के सर पर आ गई। सुमित सारी परिस्थिति समझ रहा था। दूर के रिश्तेदार तो सभी चले गए थे, लेकिन खास खास की सूची बनाएं तो घर में अभी भी कम से कम दस लोग थे। इन दस लोगों का सुबह से लेकर नाश्ता, खाना पीना, चाय पकौड़े, सैंडविच, किसी की मीठी चाय तो किसी की फीकी चाय, किसी को करेला पसंद नहीं तो कोई आलू को उबाल कर नहीं खाता, किसी को भिंडी लंबी कटी चाहिए तो किसी को टिंडे तो केवल भरवा ही पसंद आते हैं। ऐसी अनगिनत फरमाइशें सुहानी के पास में सुबह से शाम तक रहती थीं। सुमित दिन में तो काम पर चला जाता था, लेकिन सुबह शाम में सुहानी की पूरी मदद करता था। सुमित की माँ कई बार उसे टोक देती थी। हम अभी थोड़े दिन में चले जाएंगे, हमारे साथ बैठकर थोड़ी बात भी कर ले। हाँ माँ, राधा चली गई है ना, अब सुहानी के पास काम ज़्यादा है। आप चिंता ना करें, मैं आपके साथ भी बात कर लूँगा। बात करना तो एक बहाना था, हकीकत में सास नहीं चाहती थी कि सुमित सुहानी को घर के कामों में मदद कराए। और फिर एक दिन तो कुछ ऐसा हुआ कि सुमित की माँ ने हंगामा खड़ा कर दिया। रविवार का दिन था। उस दिन सुमित ने रसोई के कामों में भी सुहानी की थोड़ी मदद करा दी। हाय हाय, मेरा फूल जैसा बच्चा।
इसे आज तक मैंने एक चम्मच तक नहीं धुलवाई है और सुहानी तुमने मेरे बेटे का क्या हाल बना दिया है। सुहानी ने सुमित को रसोई में से बाहर जाने का इशारा किया। सुमित को गुस्सा तो बहुत आया, लेकिन बात ज़्यादा आगे ना बढ़े इसलिए वह रसोई में से बाहर आ गया। जैसे ही वह कमरे में गया, सास ने फिर से वही बात छेड़ दी, देखो सुमित, इस तरीके से अपनी पत्नी का गुलाम बनकर रहना तुम्हें शोभा नहीं देता। आखिर तुम आदमी हो, ऐसे काम तुम्हें शोभा नहीं देते। तभी सुमित के पिताजी बोल पड़े, थोड़ी तो अपनी गरिमा बनाकर रखा कर। पहले ही सभी बिरादरी वालों के सामने सुहानी को इतना काम कराकर तूने हमारी नाक काट दी है। अब बर्तन धोकर क्या हमारी सरेआम मजाक बनवाएगा। सुमित अपने माँ बाप से किसी बात पर उलझना नहीं चाहता था। वह जानता था दो तीन दिन में माँ बाप चले जाएंगे, इसलिए उसने बात को वहीं ख़त्म करने की सोची। लेकिन वहाँ बैठे सभी सदस्यों को बात ख़त्म करने से चैन कहाँ मिलने वाला था। ऐसे में सुहानी का नंदोई बोला, भाई साले साहब माफ़ करना, माना कि आप अपनी पत्नी से बहुत ही प्यार करते हैं, लेकिन आपकी पत्नी ने हमारा तो बिल्कुल भी ध्यान नहीं रखा। सुमित ऐसी बातें सुनकर कुछ समझा नहीं, आखिर क्या कमी रख दी खातिरदारी में जीजा जी की जो इस तरीके से कह रही हैं। आप बोलिए जीजा जी, क्या नहीं किया सुहानी ने। भाई नए घर में सभी ने अपना अपना हिस्सा ले ही लिया, आखिर हमें क्या मिला, हमारे हिस्से में तो एक सोने की चेन बनती थी। लेकिन आप लोगों ने तो मात्र दस हज़ार रुपये देकर हमसे पिंड छुड़ा लिया। हाँ भाई, सोने के हार की बात हुई थी, इतना तो मेरा हिस्सा बनता ही था, लेकिन देख वजन में कितना कम है या, भला यह पहनकर मैं कहाँ जाऊंगी। सिया सोने का हार हवा में हिलाते हुए बोली, मामा वैसे मामी ने मेरे लिए भी मैंने कहा जैसा लहंगा नहीं बनवाया, यह देखिए बॉर्डर को कितनी पतली है लहंगे की, पर ठीक है, कहकर तान्या ने मुंह बिचका दिया। हाँ बेटा, बुरा मानने की बात नहीं है, तेरी मौसी जी भी कह रही थी। नेग में हिस्सा तो उनके पद के हिसाब से बहुत ही कम मिला है और तेरी मामी, उन्हें तो साड़ी बिल्कुल भी पसंद नहीं आई। पर अब मैं क्या कहती, कुल मिलाकर बहू ने सभी पदों की हिस्सेदारी उनके मान सम्मान के अनुरूप नहीं दी। कहने को बहू सब कुछ मेरे कहे कहे ही कर रही है, लेकिन यह तो उसके खुद के समझ की बात है कि मेरे कहने के बावजूद भी उसे उन रुपयों में कुछ बढ़ाकर ही देना चाहिए। सुमित के लिए अब बर्दाश्त से बाहर था, वह सोच में पड़ गया। आखिर कैसा परिवार है यह, यहाँ मैं और सुहानी अपनी हर संभव कोशिश में लगे हुए हैं, फिर भी इतनी शिकायतें। आखिरकार जीवन में पहली बार सुमित अपने माँ बाप के सामने ऊंचे सुर में बोल ही दिया, जितने अच्छे से आप सभी को अपनी हिस्सेदारी का ध्यान रहा, क्या कभी भी आपने अपनी भागीदारी के बारे में भी सोचा है? कभी आप में से किसी ने भी सोचा कि सुहानी अकेले ही दिन भर सारे काम संभालती है, हम हमारे अधिकार का हिस्सा तो मांगने आ जाते हैं। लेकिन अपने कर्तव्यों में भागीदारी निभाने कभी आगे नहीं बढ़ते। ऐसे में मैं अगर उसकी कुछ मदद कर भी देता हूँ तो आपको वह भी बर्दाश्त नहीं होता। पापा जी आपके नाम से तो इस घर का नाम है, क्या चार पाँच दिनों के लिए भी आप बाजार से सब्जियां नहीं ला सकते थे? माँ पूरी एक मंजिल आपके लिए बनाई है इस मकान में, क्या थोड़ा सा साफ सफाई का जिम्मा नहीं निभा सकती थीं? और सिया दीदी, सोने का गहना मांगा था आपने, जिससे आपने वह गहने मांगे।
उसी भाभी को रसोई में थोड़ा काम नहीं करा सकती और जूही को तो क्या बोलूँ, आप सबने इसको इतनी छूट दे रखी है कि आपसे भी चार कदम बढ़कर ही बात करती है। जहाँ तक बात मेरे काम करने की है तो फिर जब घर हम दोनों का है तो हर काम में भागीदारी भी हम दोनों की होनी चाहिए। पति पत्नी का रिश्ता आपसी समझ और सूझबूझ से बनता है। ऐसे में मुझे नहीं लगता है कि मैं घर के कामों में भागीदारी करके कहीं भी कुछ गलत कर रहा हूँ। रही बात आपकी नेग में हिस्सेदारी की तो मेरे हिसाब से सुहानी और मैंने कहीं कोई कमी नहीं छोड़ी है, क्योंकि जिन लोगों को अपनी भागीदारी का ध्यान नहीं, ऐसे लोग हिस्सेदारी की बात नहीं करें तो ही बेहतर है। आप में से किसी को भी कोई भी दिक्कत हो तो वह दो दिन पहले ही यहाँ से जा सकता है, क्योंकि मैं और सुहानी इससे ज़्यादा आप लोगों के लिए और कुछ नहीं कर सकते। अपना रूंधा गला लेकर सुमित कमरे से बाहर निकल गया। बात बिगड़ते देख माँ बेटी और सभी के हलक सूखने लगे। सभी एक दूसरे का चेहरा निहारने लगे। जानते थे सुमित बिल्कुल गलत नहीं है, क्योंकि जिस हक से हिस्सेदारी मांगी उस हक से उनमें से किसी ने काम में भागीदारी नहीं निभाई। अब सबके पास अपनी अपनी पसंद बन चुकी थी। रहना है तो काम करो, नहीं तो अपनी अपनी घर जाने का रास्ता सुमित खोल चुका था। सुमित की माँ को अब यह समझ में आ चुका था कि अपने सरवन जैसे बेटे को जवाब देने के लिए उनकी मनमानियों ने मजबूर कर दिया था। शाम से ही सुमित की बहन और उसकी माँ सुहानी के कामों में हाथ बटाने लगी, क्योंकि उन्हें भी अपनी गलती का एहसास हो चुका था और यह इतने अच्छे बेटे और बहू को खोना नहीं चाहते थे। आशा करती हूँ दोस्तों आपको हमारी कहानी ज़रूर अच्छी लगी होगी। कहानी अच्छी लगी हो तो मेरे चैनल को लाइक शेयर सब्सक्राइब ज़रूर करें। फिर मिलते हैं दोस्तों अगली कहानी में, तब तक के लिए धन्यवाद।